Hello guys, 100 word per minute Hindi dictation start होगी फाइव सेकेंड बाद। स्टार्ट। कई महीनों बाद दो तीन बच्चे सोसाइटी में साइकिल चलाते दिखे। स्टॉप। देखा देखी मेरी बेटी का भी साइकिल चलाने का मन मचला। स्टॉप। अगले दिन वह भी अपनी साइकिल पर जमी धूल पोंछ और हवा भरवा कर मैदान में उतर गई। स्टॉप। कुछ बच्चों को अब भी घर से बाहर खेलने की इजाज़त नहीं मिली है। स्टॉप। वे टीवी, कंप्यूटर और ऑनलाइन कक्षा के सहारे अपना दिन काट लेते हैं। स्टॉप पैरा। पिछले साल जब कोरोना के चलते पहली बार मंदी की घोषणा हुई तो गली मोहल्लों में सन्नाटा पसर गया था। स्टॉप। स्कूल, कॉलेज, दफ्तर सब बंद थे और लोगों के घरों से बाहर निकलने पर भी पाबंदी थी। स्टॉप। हालांकि उसी बंदी में लाखों लोग मुंबई कॉमा दिल्ली जैसे शहरों से पैदल कॉमा साइकिल कॉमा रिक्शा से चलकर अपने गांव पहुंचे थे। स्टॉप। कुछ लोग पैदल चलते हुए धूप कॉमा भूख प्यास के कारण अपनी जान भी गंवा बैठे। स्टॉप पैरा। पिछले डेढ़ साल में बहुत कुछ बदल गया है। स्टॉप। अधिकतर बच्चों की रंग बिरंगी साइकिलें धीरे धीरे कबाड़ में बदल रही है। स्टॉप। दो साल में कुछ बच्चों को अपनी पुरानी साइकिल छोटी लगने लगेगी। स्टॉप। जब कभी मैं दूसरी सोसाइटियों में जाता हूँ तो हर अपार्टमेंट में बच्चों की दस बीस रंगीन साइकिलें अनाथ सी पड़ी दिखती है। स्टॉप। लोग न तो उन्हें बेचते हैं और न किसी को देते हैं। स्टॉप। साइकिल अगर चल नहीं रही है तो उसका क्या मतलब निकाला जाए प्रश्नवाचक पैरा। कुछ लोगों को याद होगा कि कैसे पति पत्नी मोटर साइकिल की सीट पर रखकर अपने बच्चे की पहली तिपहिया दुपहिया साइकिल लाए थे। स्टॉप। निश्चित रूप से जिन बच्चों के लिए वह साइकिल कभी शौक से खरीदी गई थी कॉमा अब या तो उन बच्चों का शौक नहीं रहा या साइकिल की वह उपयोगिता नहीं रही स्टॉप मगर माँ बाप को वह दिन अब याद है स्टॉप पैरा वैसे साइकिल का इतिहास अधिक पुराना नहीं है स्टॉप एक संभ्रांत जर्मन नागरिक कार्ल वॉन डरेस ने 1817 में दो पहियों की मदद से एक ऐसी मशीन बनाने की कोशिश की कॉमा जिस पर घोड़े की तरह सवारी की जा सके स्टॉप इसका एक नाम बोन शेकर यानी हड्डी हिलाने वाली मशीन भी था स्टॉप एक मॉडल में पीछे का पहिया आगे से बड़ा था स्टॉप यूजिन मेयर और जेम्स स्टार्ले के मॉडल में आगे वाला पहिया बड़ा और पीछे का पहिया छोटा था स्टॉप पैरा 1860 के दशक में फ्रांस के पियरे लालमेंट कॉमा पियरे मिचॉक्स और अर्नेस्ट मिचॉक्स ने साइकिल का वह स्वरूप विकसित किया कॉमा जिसमें आगे के पहिए के साथ पेडल जुड़ा हुआ था स्टॉप 1870 और 1880 के दशक में बड़े पहिए वाली साइकिल में लोगों की रुचि पैदा होने लगी स्टॉप ऐसा कहा जाता है कि अठारह में एक अंग्रेज थॉमस स्टीवन ने बड़ी पहिए वाली साइकिल से दुनिया के कई देशों की यात्रा की थी स्टॉप मगर इस साइकिल की लोकप्रियता में इसकी ऊंची सीट एक बाधा थी स्टॉप पैरा फिर अठारह में थॉमस स्टीवन के भतीजे जॉन केम्प स्टार्ले ने दोनों पहियों को बराबर रखते हुए कॉमा चेन वाली एक सुरक्षित साइकिल बनाई स्टॉप फिर आने वाले सालों में उसमें ब्रेक और टायर जुड़े स्टॉप 1890 के दशक में कुछ ब्रिटिश लोग साइकिल लेकर भारत आए थे स्टॉप 1960 के दशक से अपने देश में साइकिल हर शहर गांव में दिखने लगी स्टॉप अपने देश में उन्नीस सौ सत्तर से उन्नीस सौ अस्सी के दशक में मध्यवर्गीय खेतिहर परिवारों में साइकिल दहेज के रूप में दी जाने लगी स्टॉप उन दिनों भी गाँव में इक्का दुक्का साइकिलें होती थीं स्टॉप उन दिनों साइकिल में हैंडल के साथ शीशा कॉमा घंटी कॉमा बच्चे के लिए आगे के डंडे पर छोटी सीट कॉमा पीछे कैरियर भी लगा होता था स्टॉप कुछ लोग हैंडल के आगे एक टोकरी लगवाते थे कॉमा जिसमें रेडियो रखा जा सके और सफ़र में गाना सुना जा सके स्टॉप साइकिल पर नाम लिखवाने और ताला लगवाने का भी रिवाज था स्टॉप कुछ शौकीन लोग उसमें रंगीन झालर और बत्ती भी लगवा लेते थे स्टॉप दशकों बाद अफ़गानिस्तान के काबुल में दो हज़ार सोलह में मुझे बत्ती और झालर वाली साइकिल दिखी थी स्टॉप वह एक चौकीदार की साइकिल थी स्टॉप मैंने उसे चलाया भी स्टॉप उन दिनों बच्चे साइकिल पहले कैंची चलाना सीखते थे कॉमा फिर सीट पर बैठकर चलाते थे स्टॉप छोटी साइकिल तब अधिक प्रचलन में नहीं थी स्टॉप पैरा अब साइकिल के अनेक प्रकार आ गए हैं स्टॉप बाज़ार में पाँच हज़ार से लेकर तीन लाख रुपए तक की साइकिलें मिलती हैं स्टॉप पहले महिला और पुरुष की साइकिल अलग होती थी स्टॉप अब अनेक रंग रूप के विकल्प मौजूद हैं स्टॉप हमारे एक दोस्त ने तीन साल पहले साइकिल से ही देश के सत्रह राज्यों का सत्ताईस हज़ार किलोमीटर का सफ़र तय किया था स्टॉप अपने देश में उच्च पदों के लोगों का साइकिल से दफ्तर जाना तौहीन माना जाता है स्टॉप पर Oslo comma London comma Washington जैसे शहरों में प्रोफेसर डॉक्टर कॉमा अधिकारी भी साइकिल की सवारी करते हैं। जल्दी ही दिवाली आने वाली है स्टॉप वर्षों से जो साइकिल चली नहीं है कॉमा उस पर धूल जम गई है कॉमा उसे साफ करें स्टॉप आपको ज़रूरत नहीं है कॉमा तो जो महिलाएं आपकी सोसाइटी में काम करने आती हैं कॉमा उन्हें दे दें स्टॉप किसी दूसरे बच्चे को दे दें स्टॉप साइकिल के पहियों और जीवन कॉमा दोनों को चलते रहने दें स्टॉप पैरा।
जिस तरह बढ़ती जनसंख्या देश के लिए एक गंभीर विषय है कॉमा ठीक उसी प्रकार सड़कों कॉमा चौराहों और गलियों में घूमते छुट्टा पशुओं की बढ़ती संख्या भी है। स्वार्थी लोग कॉमा जब तक इनसे लाभ मिलता है तब तक तो इनको पालते हैं स्टॉप फिर जब यही पशु बूढ़े हो जाते हैं कॉमा दूध नहीं देते तो इनके मालिक सड़क पर दर दर की ठोकरें खाने को छोड़ देते हैं स्टॉप सड़क पर ठेला लगाने वालों कॉमा दुकानदारों कॉमा राहगीरों और अन्य लोगों द्वारा इनके ऊपर घातक प्रहार भी किए जाते हैं स्टॉप इस तरह इन पशुओं को शारीरिक पीड़ा भी सहनी पड़ती है स्टॉप लगातार सड़कों पर इनकी बढ़ती संख्या के कारण आए दिन सड़क दुर्घटनाएं भी देखने को मिल रही है। ऐसे में इन छुट्टे पशुओं को लेकर सरकार कोई उचित कदम उठाए स्टॉप इन्हें बेसहारा छोड़ने वाले इनके मालिकों को भी ऐसा करने पर उचित दंड का प्रावधान करें कॉमा ताकि ये संकीर्ण मानसिकता वाले लोग पशुओं को बेसहारा छोड़ने से पहले एक बार विचार अवश्य करें फुल स्टॉप।